Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. SBI की तरफ से वैकेंसी आ रही है फॉर 2024, जहां पर 169 बम्पर वैकेंसी निकाली गई है। यस, ऑल इंडिया एलिजिबल है, फुल टाइम परमानेंट जॉब रहेगी, सीटीसी प्रोवाइड कर रहे हैं 85,920 rupees per month. Without GATE score selection होगा क्योंकि इनके ओर से रिटन टेस्ट एंड इंटरव्यू रखा गया है। पर देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। सबसे पहले सबसे important, B B tech in specific branches ही अप्लाई कर सकते हैं, जैसे civil, electrical, fire and safety. दूसरा, मिनिमम टू इयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, फिट होते हैं क्राइटेरियाज में, तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो आप वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुंच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। चलिए डाइव इन करते हैं डिटेल पीडीएफ की तरफ। वैसे एक छोटा सा अनाउंसमेंट, अभी तक अगर आप Job Updates Community में नहीं जुड़े हो then do download Shrenik Jain study simplified app, visit the community, ताकि इस ग्रुप के अंदर आप डिस्कशन कर सको कि पढ़ाई कहाँ से कर रहे हो, कौन से कोर्सेज बढ़िया है, कौन से टीचर्स बढ़िया है, रिव्यूज़ लेना हो, मटेरियल शेयर करना हो, डाउट्स क्लियर करने हो, सब कुछ आप वहाँ पर कर सकते हो। ठीक है, चलिए अब जाते हैं एसबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट पर। ये वाली नोटिफिकेशन आपके लिए है, जैसे आप देख सकते हो रेगुलर बेसिस यानी परमानेंट जॉब। पीडीएफ पर क्लिक करोगे तो ये वाली पीडीएफ ओपन हो जाएगी। मैंने सारा इंपॉर्टेंट डिटेल पहले से हाईलाइट करके रखा है ताकि आपको फटाफट से नोटिफिकेशन के बारे में समझ में आ जाए। सबसे पहले तो यहाँ पर एससी यानी स्पेशलिस्ट कैडर ऑफिसर, इसको एसओ कहते हैं बेसिकली, स्पेशलिस्ट कैडर ऑफिसर, ये पोजीशन निकाली गई है एंड आप देख सकते हो एसबीआई के द्वारा ये अपॉर्चुनिटी आई है। और अगर हम नीचे स्क्रॉल करें तो सबसे पहले तो आपको नोट करना है, भले अगर आप मल्टीपल पोजीशंस के लिए एलिजिबल होते हो तो एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, बहुत सारे के लिए नहीं अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, फिर बात करते हैं कितनी क्या वैकेंसी है। जैसे मैंने स्टार्ट में बना बताया था 169 वैकेंसी है और सिविल के अंदर 42 वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल के अंदर आप देख सकते हो और फायर एंड सेफ्टी के अंदर आप देख सकते हो। ठीक है, मिनिमम एज 21 है, मैक्सिमम 30 ईयर्स रखा गया है। बैकलॉग वैकेंसी भी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। Job location anywhere in India होगा। एंड uh, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो असिस्टेंट मैनेजर सिविल के अंदर बी बी टेक सिविल होना चाहिए, 60% मार्क्स होना चाहिए, दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, कोई स्पेसिफिक स्किल्स यहाँ पर नहीं मांगा गया है। वही अगर हम बात करें ए एम यानी असिस्टेंट मैनेजर इलेक्ट्रिकल के अंदर, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल की डिग्री होनी चाहिए, 60% मार्क्स होना चाहिए, दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिस्पेक्टिव डोमेन के अंदर। ऐसा नहीं है कि अगर आपका सी एस आई टी का एक्सपीरियंस है तो चल जाएगा, नहीं, ठीक है, आपका रिस्पेक्टिव डोमेन में एक्सपीरियंस होना चाहिए तब आप एलिजिबल हो। सिमिलरली फायर एंड सेफ्टी के लिए आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। पीडीएफ की लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है और अगर आप ऐप पर देख रहे हो तो फोल्डर पर आपको मिल ही रहा होगा। ठीक है, तो इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो पे स्केल जो है आपका C T C eighty five thousand nine twenty rupees per month का रहेगा, क्योंकि बेसिक पे के ऊपर D H R A, perks, allowances, benefit, bonus सारा कुछ आपको मिल जाता है। ठीक है, फिर आपका जो सिलेक्शन है यहाँ पर रिटन टेस्ट एंड इंटरेक्शन के माध्यम से रखा गया है और जो एग्जामिनेशन का टेंटेटिव डेट है दैट इज जनवरी 2025। कहाँ पर होगा, यहाँ पर आप देख सकते हो इन सेंटर्स में होगा।
फिर जो आपका यहाँ पर है general aptitude and professional knowledge, तो यहाँ पर आप देख सकते हो that examination एकदम GATE एग्जामिनेशन के स्टाइल में ही रखा गया है, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चन ऑब्वियसली बात है ज़्यादा है, टाइम ड्यूरेशन कम दिया गया है, तो लेवल ऑफ क्वेश्चन कम होगा, बट जो स्टाइल है नॉन टेक एंड टेक वैसे ही रखा गया है। नो नेगेटिव मार्किंग है, ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है, तुक्के मार सकते हो बस। उसके बाद तो यार मुझे लगता है कुछ ज़्यादा कहने की चीज़ नहीं है। अगर आप इंटरेस्टेड हो ज़रूर से अप्लाई करना। How to apply के लिए यहाँ पर प्रोसीजर दे रखा है। सेवन फिफ्टी रुपीज़ आपका एप्लीकेशन फ़ीस रहेगा for general E W S and O B C. वही अगर आप S C S T P W D candidate हो तो कोई एप्लीकेशन फ़ीस आपको पे नहीं करनी है, ठीक है। बस इतनी सी बात है। I hope you enjoyed the video. बाकी how to apply के लिए लिंक्स यहाँ पर दिए गए हैं। And that's it for today.